दोस्तों, एक कहावत बिल्कुल सही फिट बैठती है, जो आखिरी तक युद्ध में लड़ते हैं वो उन्हें कामयाबी ज़रूर मिलती है भाई। जो लगन के साथ मेहनत मेहनत के साथ डटे होते हैं उन्हें कामयाबी हंड्रेड परसेंट मिलेगी भाई। और ये जो एग्जाम्पल आपके सामने है, और मुझे उम्मीद है आप भी CET के अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। सफलता लेट हो सकती है लेकिन मिलेगी ज़रूर भाई, जो मैदान में आखिरी तक डटेगा। तो एक फाइनल रिजल्ट यानी कि डिक्लेयर कर दिया गया एक बड़ी भर्ती का, और इन भाइयों को कहीं ना कहीं अब मैं कह सकता हूं कि HSSC से छुटकारा मिल गया और इनका जो सपना है मेहनत के साथ ये जो मैदान में डटे हैं वो पूरा हो गया भाई। और आपका सपना भी पूरा हो सकता है अगर आप CET के अच्छे लेवल के साथ तैयारी कर रहे हैं और आखिरी तक आप मैदान में डटे रहेंगे, हथियार नहीं डालेंगे तो कामयाबी भी आपको ज़रूर मिलेगी भाई। तो इनको मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। ये फाइनल रिजल्ट है बारह स्लैश दो हज़ार उन्नीस, कैटेगरी नंबर बारह है और इसमें पोस्ट भी भाई ज़बरदस्त है, यानी कि दो सौ सत्ताईस है। इसमें जो कट ऑफ गई है अठहत्तर पर गई है, वेटिंग आपकी सतहत्तर पर है। एससी की भाई अड़सठ पर है, एससी वेटिंग सड़सठ है। ई डब्ल्यू एस देख सकते हैं भाई, ई डब्ल्यू एस ये आपकी पचहत्तर पर है, लगभग बराबर है, ज़्यादा अंतर नहीं है। और कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं इनका जो लंबा इंतज़ार है वो समाप्त हो गया और इन्हें HSSC से छुटकारा भी मिल गया है। जो दिन रात ये इंतज़ार कर रहे थे भाई HSSC result निकालेगा नहीं निकालेगा, और मुझे उम्मीद है भाई आप भी अच्छे लेवल के साथ तैयारी कर रहे होंगे और आपका सपना भी जल्दी पूरा हो जाएगा। बस आपको तैयारी करते रहना, एग्जाम के पीछे नहीं हटना भाई, एग्जाम कभी भी हो, बस इतना ही कह सकता हूँ। और दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।